तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर मैं बनाने वाला हूँ एक काफी तेज चलने वाला लट्टू वो भी वेस्ट मैटिरियल से और लट्टू को बनाने के लिए सबसे पहले मुझे जरूत पड़ेगी थोड़ी सामगरी की तो सामगरी में हमें चाहिए इस तरह के दो डखकन जिन में की मैंने पहले से ही छेद किया हुआ है और साथ में हमें चाहिए एक पैन इस तरह का और इसको भी मैंने थोड़ा सा उपर से काट दिया है और साथ में हमें इस तरह की बोतल की भी जरूरत है और एक चाहिए हमें इ आप लोग धकन देख रहे हैं इन दोनों धकन को इस पैन के अंदर पिना देना इस तरह से जैसे मैं इनको पिना रहा हूं और छेद मैंने इसलिए ही करेते कि पैन इसमें आराम से चला जाए यह तो कुछ इस तरह से आप देख पारे होंगे कि मैंने इनको इस तरह से पिना दिया है और हाइट जो हमारी लट्टू की बनेगी वह इतनी बनेगी इसलिए मैंने इस पैन को काटा था आधा और अब मुझे क्या करना है इन दोने ठक्कन को आपस में इस तरह से चिपका देना है टेप की सायता से औ लेकिन मेरे पास यहां पर टेप है तो में टेप को इस पे चिपका देता हूं तो भाई लट्टू तो हमारा बन गया है और इस लट्टू को चलाने के लिए यार हमें इसका सिस्टम बनाना पड़ेगा ना तो यहां पर जो हमारी बोटल है इससे हम सिस्टम बनाते हैं जिस है लट्व में में उपटन और से में नीचे सोसाल में नीचे कि तरफ को निकाल देते हैं इसकी अंदर से मुझ हुष। देखिए लट्टू चलने के लिए एक दम रेडी है जो हमारा इंतिजाम है वो पूरा तैयार है तो चला के देखते हैं लट्टू किस तरह से हमारा लट्टू चलता है ठीक है 3,2,1 और भाई साव यह देखो लट्टू हमारा चल रहा है काफी तगडे वाला और यार मतलब की जो हमारा लट्टू है यतनी तेज चला यतनी उमीद नहीं थी मुझे वैसे कितनी देर तक चल जाएगा और देखिए कितनी देर तक चला और काफी मज़ेदार यह लट्टू बना है और आप भी इस लट्टू को और आम से बना सकते हैं इस वीडियो को